स्पष्ट बात कर रहा हूँ, और ये एक वैश्विक विचार है और मुझे यहाँ विनम्र होना चाहिए। लेकिन अगर मैं स्वतंत्र रूप से कहूँ तो हम आमतौर पर दो प्रकार के नेताओं को देखते हैं। एक श्रेणी मूल रूप से ऐसे लोगों की होती है जो निरंतर दबाव बनाए रखते हैं। वे तिमाही परिणामों को उपयुक्त बनाते हैं, लेकिन वे अपने संस्थान को मूल रूप से पुनर्निर्माण नहीं कर रहे हैं विभिन्न कारणों से।
क्या वे बड़े बैंकों की ओर झुके होते हैं या यह निरपेक्ष है?
ये निरपेक्ष है, मैं कहूँगा।
काउच पे मेरे साथ जुड़ने वाले व्यक्ति सीधे हॉलैंड से जूक प्लाइटर हैं। जुक बैकबेस के संस्थापक और सीईओ हैं।
हमें जो पता है वह मूल रूप से फिनटेक्स को प्रोत्साहित करता है। वे बना सकते हैं, ये एक खुला सैंडबॉक्स है, इसलिए वे वास्तव में अपना खुद का समूह भी बना सकते हैं। तो बैकबेस बाधा नहीं है। बैंक कनेक्टर बनाने का फैसला कर सकता है। फिनटेक्स कनेक्टर सिस्टम इंटीग्रेटर्स बना सकते हैं। ये एक पूरी तरह से खुला पारिस्थितिकी तंत्र है। तो इस दृष्टि से मैं सोचता हूँ कि किसी भी व्यापार मॉडल में आपको कभी भी स्वयं को बाधा नहीं बनाना चाहिए। और मैं सोचता हूँ कि यह भी हमारा बाजार के प्रति प्रतिज्ञा है, खुला नवाचार, हेडलेस प्लेटफॉर्म, यूआई में खुला नवाचार, खुले विकासकर्ता। हर कोई विकसित कर सकता है, हर कोई प्लेटफॉर्म को अपनी योग्यताओं के साथ विस्तारित कर सकता है और हर कोई समूह बना सकता है।
लेकिन क्या इसे प्रबंधित करना कठिन नहीं होता है? और आप लोग इसके बारे में क्या करने की योजना बना रहे हैं? देवियों और सज्जनों, अर्जुन के साथ आज के Couchonomics में आपका स्वागत है। मेरे साथ काउच पर शामिल हो रहे हैं। मैं अनुमान लगाता हूं कि पूरी तरह से हॉलैंड से या शायद वहां वह स्थित नहीं है। अगर मैं गलत नहीं हूं, जूक प्लाइटर है, जूक बैकबेस के संस्थापक और सीईओ हैं, जो दुबई फिनटेक समिट के लिए यहाँ आए हैं। तो हमने कहा क्यों ना हम इस अवसर का लाभ उठाएं और उसे काउच पर आमंत्रित करने का प्रयास करें, जैसा कि मैंने किया। तो हाँ, शो में आपका स्वागत है।
मुझे यहाँ बुलाने के लिए धन्यवाद। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ आकर।
क्या मैं सही हूं कि आप हॉलैंड से आए हैं या ये एक अलग हिस्सा है?
हाँ, मैं अपने परिवार के साथ एम्स्टर्डम में रहता हूँ।
उत्कृष्ट, महान शहर, महान स्मृतियां। तो मैं आशा करता हूं कि आपको दुबई फिनटेक समिट में आकर अच्छा लगा होगा। क्या अभी तक आप वहां उपस्थित हुए हैं?
मैं इसी सुबह यहाँ था। हाँ, बहुत सारी चीज़ें हैं। माहौल शानदार है और सालों के बाद दुबई का विकास करने का तरीका भी यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा।
आप जानते हैं, मैं वास्तव में यहाँ एक पुराने व्यक्ति जैसा महसूस करता हूँ। मैं यहाँ तेरह से चौदह वर्ष तक रह चुका हूँ। बहुत सारे लोग जिनसे मैंने मिला हूँ, ऐसा नहीं है कि वे चौदह वर्षों के लिए यहाँ रहे हों, लेकिन हम आगे देख रहे हैं कि लोग यहाँ लंबे समय तक रह रहे हैं। जब मैं पहली बार यहाँ आया था तीन साल के लिए। तो हाँ, शुरू करते हैं। मैं आपसे एक बहुत ही साधारण सवाल पूछने जा रहा हूँ। बैकबेस क्या है?
बैकबेस एक सॉफ्टवेयर कंपनी है। ये कुल मिलाकर लगभग बाईस सौ लोगों की है, लेकिन वह इतना महत्वपूर्ण नहीं है। मैं सोचता हूं कि हम क्या करते हैं। हम फिनटेक हिस्सा हैं जो पारंपरिक बैंकों पर ध्यान केंद्रित कर रहा है और बैकबेस प्लेटफॉर्म बैंकों की सहायता कर रहा है, जिससे वे अपने ग्राहकों के साथ व्यवहार का तरीका आधुनिक कर सकें। अगर आप समाज को देखते हैं तो मुझे लगता है कि तुलना बहुत साधारण है। ऊबर जैसे प्लेटफॉर्म, आप एक बटन दबाते हैं, आपको एक कार मिलती है, ये तुरंत है। खाने की डिलीवरी के साथ भी ऐसा ही है।
इसलिए मुझे लगता है कि ये प्लेटफॉर्म दुनिया भर में तूफान की तरह छा रहे हैं और इन प्लेटफॉर्मों में क्या खास बात है, वे ग्राहक यात्रा का प्रबंधन कर सकते हैं, लेकिन ये प्लेटफॉर्म बहुपक्षीय भी हैं। अतः उपभोक्ता, चालक, ये सभी विभिन्न कर्ता एक ही प्लेटफॉर्म पर काम कर रहे हैं। तो मैं सोचता हूँ कि ये आज के कई उद्योगों की वास्तविकता है। यदि आप बैंकों पर जाएं और देखें कि पिछले 40 वर्षों में बैंकों का निर्माण किस प्रकार हुआ है, तो यह मूल रूप से बहुत सारी पुरानी चीज़ें हैं और मैं सोचता हूं कि सबसे बड़ी समस्या दोहरी है, सब कुछ एक दूसरे से अलग थलग है। तो इन साइलो में बहुत सारा मूल्यवान डेटा और तर्क है, लेकिन इन साइलो को कभी भी एकीकृत रूप से काम करने के लिए आर्किटेक्ट नहीं किया गया है। दूसरी चीज़ यह है कि वह सारी पुरानी प्रौद्योगिकी बहुत महंगी हो गई है। तो बैंक अपने आईटी बजट का 80 से 90 परसेंट रोशनी को चालू रखने में खर्च कर रहे हैं और नवाचार पर नहीं। और मैं सोचता हूं कि वहां बैक बेस आता है। तो हम मूल रूप से कहते हैं कि पारंपरिक बैंकिंग संचालन मॉडल शायद अगले दस वर्षों में जीवित नहीं रहेगा, क्योंकि यह बहुत बड़ा है, यह बहुत महंगा है आदि। तो हमें मूल रूप से ड्राइंग बोर्ड पर वापस जाने की आवश्यकता है और पूरे संचालन मॉडल को पुनर्कल्पित करना है। और आप मूल रूप से चैनल केंद्रित से ग्राहक केंद्रित हो जाते हैं, आप उत्पाद केंद्रित से ग्राहक केंद्रित हो जाते हैं, और यही है जो बैकबेस प्लेटफॉर्म करता है।
तो मैं उसके विवरण में और ज़्यादा जाऊंगा, पर मुझे लगता है कि यहाँ एक चुनौती है। मुझे लगता है मैं अपनी उम्र दिखा रहा हूँ। ये पहली बार नहीं है और मैंने अपने करियर के पिछले 20 वर्षों में परामर्श और उद्योग दोनों पक्ष पर काम किया है। ये पहली बार नहीं है कि मैंने किसी को कहते हुए देखा है कि पुराने ढांचे ने हमें नवाचार से रोका है, है ना? ये पहली बार नहीं है। मुझे लगता है आप और मैंने सुना है और मुझे लगता है हम लगभग एक ही उम्र के हैं, है ना? हम ग्राहक केंद्रित होना चाहते हैं, मुझे लगता है उत्पाद केंद्रित या संचालन केंद्रित इत्यादि नहीं। बात यह है, सच्चाई यह है, पुरानी चीज़ें बनी हुई हैं, है ना? और यह स्थिरता के बल पर बनी हुई है। ये बनी हुई है, आप जानते हैं, जिस शैतान को आप जानते हैं वह बेहतर है उस शैतान से जिसे आप नहीं जानते, है ना? तो क्या बदल रहा है? मैं कोविड और डिजिटलीकरण को समझता हूँ और आप जानते हैं एपीआई प्रौद्योगिकी बदलाव के खिलाफ बहुत प्रतिरोध रहा है। आपको क्यों लगता है कि अब आधार पर इतना बड़ा परिवर्तन होगा?
वेल, मुझे लगता है पिछले कुछ चीज़ें हैं जिन्हें लोग ग्राहक केंद्रित कहते हैं, पर वे कभी सच में ऐसे नहीं होते। तो ये सिर्फ बातें करना है।
बैंक ग्राहक केंद्रित होने के लिए नहीं बने हैं, वे नियामक केंद्रित होने के लिए बने हैं।
आपने सही कहा है ना, और यह ज़रूरी है कि आपको नियामन की ज़रूरत हो। पर जैसे कि ग्राहक केंद्रितता के बारे में बहुत सारी बातें होती हैं, पर मूल रूप से लोग सिर्फ मुद्दे को टाल रहे हैं। तो मैं कुछ कहना चाहूँगा कि कुछ चीज़ें हैं। एक बाहरी कारक जैसे कि उपभोक्ता की अपेक्षाएं अब अलग हैं। तो मुझे लगता है मिलेनियल और युवा पीढ़ियां एक बेढंगा बैंकिंग एप्लीकेशन स्वीकार नहीं करेंगी, है ना? मेरा मानना है कि चुनौती देने वाले, चाहे वे टेलको क्षेत्र में हो, वॉलेट क्षेत्र में हो, ई कॉमर्स क्षेत्र में हो, वे मूलतः अपना स्तर बढ़ा रहे हैं और वे इसमें प्रवेश करेंगे। तो मुझे लगता है ये शायद इतिहास में पहली बार है कि बैंकों के पास थोड़ी कम, चलो कहो अधिक ज़रूरत है कि वे इस परेशानी के बारे में बात करें, क्योंकि शायद मुझे लगता है ये बड़ी परेशानी है और ये मुझे दूसरे बिंदु पर ले आता है। मुझे लगता है कि अभी तक आधुनिकीकरण के लिए कोई अच्छा फार्मूला नहीं बना है, क्योंकि आप स्वतः ही सोचते हैं कि वाह, इस बैंक का आधुनिकीकरण ग्राहकों को ध्यान में रखकर इसकी संरचना में परिवर्तन, ये लगता है जैसे कि आप परेशानी को कैसे काट और छांट सकते हैं। ये लगता है जैसे समुद्र को उबाल रहे हो, है ना? इसलिए मुझे लगता है कि अब हम देख रहे हैं कि बैकबेस और अन्य जैसे प्लेटफॉर्मों के साथ एक नया फार्मूला है जहां आप इसे क्रमिक रूप से कर सकते हैं। इसलिए प्रगतिशील आधुनिकीकरण के बारे में सोचें जहां आप इसे पचाने योग्य बनाते हैं। और मुझे वास्तव में यह पसंद है कि हम आज इन सभी प्लेटफॉर्म प्रौद्योगिकियों के साथ क्या कर सकते हैं और आधुनिकीकरण का IT द्वारा नहीं नेतृत्व किया जाता है, लेकिन यह यात्रा आधारित है। मुझे वास्तव में लगता है कि यह महत्वपूर्ण है। तो प्रारंभिक बिंदु यह नहीं होता है कि चलो हम सिस्टम ए को बी की तरह बदल दें, जैसे कि एक क्लासिक एप्लीकेशन का आधुनिकीकरण, लेकिन चलो हम सभी ग्राहक यात्राओं का विश्लेषण करें। तो आइए देखें कि ऑनबोर्डिंग में, आहरण की शुरुआत में लोग किस प्रकार निवेश के साथ अपनी संपत्ति बढ़ा सकते हैं। इस संबंध में हमें कहाँ कहाँ कठिनाई का सामना करना पड़ता है, है ना? और ये लगभग ऐसा है जैसे बैंक की एमआरआई कर रहे हो। आप पहचानते हैं कि आपके पास ग्राहक यात्रा में सबसे बड़ा घर्षण बिंदु कहाँ है और फिर आप उनमें से एक यात्रा को अपने परिवर्तन यात्रा की शुरुआत करने के लिए चुनते हैं। और यह संभव है, आप इसे चलो कहो छः महीने में कर सकते हैं। यहाँ अच्छी बात यह है कि आप उस विशेष यात्रा को एक और बिंदु समाधान के साथ आधुनिक नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप इसे एक प्लेटफॉर्म पर कर रहे हैं। अतः उस प्लेटफॉर्म को पृष्ठभूमि में चलाते हुए वह प्लेटफॉर्म संभावित रूप से किसी भी यात्रा को आधुनिक बना सकता है। तो आप वास्तव में बैंक को पूरी तरह से डिजिटल बना सकते हैं। लेकिन अब यह लगभग एक नाटक की तरह हो गया है, जहां आप कह सकते हैं कि हम मूल रूप से ग्राहक की परेशानी का ध्यान रखते हैं, हम व्यवसाय पर पड़ने वाले प्रभाव का ध्यान रखते हैं और फिर चरण दर चरण इसका आधुनिकीकरण करते हैं। यह लगभग एक इमारत का नवीनीकरण करने जैसा है, है ना? हम बाथरूम से किचन तक जाते हैं आदि।
मैं समझता हूं और मुझे लगता है कि ये उपमा काम करती है। तो चलो उस उपमा का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि मुझे लगता है भुगतान एक क्षेत्र था जहां हमने करीब आठ से दस वर्ष पहले कुछ ऐसे आधुनिकीकरण शुरू होते देखा है ना, शायद इससे ज़्यादा या शायद थोड़ा कम। एक बहुत ही रोचक केस स्टडी, एक उपयोग मामला जो कुछ बाजारों से उभरा जिन्होंने तेज़ी से भुगतान की सुविधा शुरू की, वह था कि बैंकों का पुराना सिस्टम केवल लेन देन की गति से निपटने में सक्षम नहीं था। तो आप जानते हैं हमने ये चीज़ें देखना शुरू कर दिया है ना। बैंकों ने भुगतान व्यवसायों को अलग करना शुरू कर दिया, चाहे वह स्वीकृति पक्ष पर हो या वॉलेट पक्ष पर, और उनका कोर या लीगेसी से कुछ जुड़ाव था, जैसा कि आप इसे कहते हैं, है ना। फिर लगभग छः से सात साल पहले हमने इन थीसिस को पढ़ना शुरू किया जो पैरेलल कोर या डुअल कोर के आसपास थे। मुझे लगता है अगर मैं वही कहूं जो आप वास्तव में सुझाव दे रहे हैं। अब सीधे आते हैं यहाँ जहां एक चुनौती है, और मुझे बताएं कि क्या ये एक चुनौती है या मैं बस गलत रास्ते पर जा रहा हूं, है ना, या गलत सवाल पूछ रहा हूं। तो आपके पास आमतौर पर प्रीम पर एक विरासत बुनियादी ढांचा है जिसमें बहुत सारे बैंडेज और वर्कअराउंड हैं, क्योंकि इसने 40 वर्षों में एक जटिल तरीके से खुद का निर्माण किया है, है ना। आप दोहरे कोर या समानांतर कोर का निर्माण करते हैं। आप दोनों में से जो भी रणनीति अपनाना चाहते हैं वह प्लेटफॉर्म सास क्लाउड आधारित है, जो स्प्रिंट और तीव्र नवाचार की इस संपूर्ण विचारधारा पर आधारित है, है ना। दोनों कैसे एक साथ काम करते हैं? क्योंकि आप जानते हैं आपको पुराने और नए के बीच वह तालमेल अभी भी बिठाने की आवश्यकता है, सही? और वे एक ही मंच पर नहीं काम रहे हैं। ये कुछ ऐसा है, मैं नहीं जानता, बॉलरूम डांसिंग, और यहाँ कोई है जो मुझे नहीं पता, सालसा या जो भी आप इसे कहना चाहें उसके पास है।
क्या आप जानते हैं, वैसे ये बहुत आम है।
बहुत सारे लोग, अगर आप शब्द आधुनिकीकरण सुनते हैं, वे कोर आधुनिकीकरण, side core, lean core, side car सभी इन अवधारणाओं के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। अगर मैं कह सकूं तो मैं शायद एक अलग पैराडाइम का परिचय देना चाहूँगा। तीन स्तरों में सोचें, नीचे आपके पास आपका रिकॉर्ड सिस्टम है, फिर आपके पास रिकॉर्ड सिस्टम से जुड़ने के लिए एक एकीकरण सिस्टम है और फिर आपके पास संवाद सिस्टम है। तो संवाद सिस्टम शीर्ष स्तर पर मुझे लगता है कि यहाँ आप सबसे बड़ा प्रभाव देखते हैं। तो जो बहुत महत्वपूर्ण है वह संवाद स्तर है। यही वह जगह है जहाँ आप वास्तव में अपने ग्राहकों के साथ बातचीत करते हैं और यही वह जगह है जहाँ आप अपनी विभिन्न मूल्यों को अधिकतम कर सकते हैं। ये मूल रूप से बैंकिंग का ई कॉमर्स है। समझ आया? तो जो हम मूल रूप से देखते हैं वह आधुनिकीकरण का मॉडल है जिसमें आप इन विभिन्न स्तरों में सोच सकते हैं और जो हम देखते हैं वह वास्तव में लोग कहते हैं कि मुझे संवाद स्तर पर अधिक पैसा आवंटित करने की आवश्यकता है क्योंकि वहाँ मुझे ग्राहक यात्रा को संगठित करने के लिए व्यापार तर्क की आवश्यकता है, अपने वॉलेट का हिस्सा बढ़ाने, अपने नेट प्रमोटर स्कोर बढ़ाने आदि। और मैं जैसे तैसे कोर को छोटे भागों में तोड़ देना चाहूँगा। तो ये कोर को प्रतिस्थापित करने के बारे में नहीं है। मूल रूप से आप कोर को लेजर प्रसंस्करण इंजन बनाने के लिए पतला करते हैं, फिर आप उस कोर से जुड़ते हैं, लेकिन आप फिनटेक्स से भी जुड़ना चाहते हैं क्योंकि ये सभी फिनटेक या जीवन शैली अनुप्रयोग आप मूल रूप से अब किसी भी उद्योग के साथ एकीकृत कर सकते हैं। तो इस चित्र में जो आप मूल रूप से देखते हैं वह नीचे आप अपने पुराने सिस्टम देखते हैं, वे पतले हो जाते हैं लेकिन आप उन्हें रख सकते हैं, सही? आप फिनटेक्स भी देखते हैं और अब आपके पास वह एकीकरण प्लेटफॉर्म है जहां आप रिकॉर्ड सिस्टम और फिनटेक से विभिन्न डेटा और कार्यक्षमता को क्यूरेट कर सकते हैं और फिर आप उसे एक ग्राहक यात्रा में संयोजित कर सकते हैं। और जो वास्तव में बहुत रोचक है वह यह है कि अंतिम ग्राहकों या उपभोक्ताओं या छोटे व्यापारी लोगों को कभी कोर नहीं दिखाई देगा, सही? उन्हें कोर की परवाह नहीं है, वे बस सीमा रहित यात्राओं की परवाह करते हैं। आप बटन दबाते हैं, हो गया। तो एक तरह से जो आप देख रहे हैं उसे संक्षेप में कहें तो जैसा कि हम देख रहे हैं, निश्चित रूप से आपके पास कई कोर हो सकते हैं, जैसे कि एक संलग्न परत कोर से अलग होती है। तो हमारे पास ऐसी परिस्थितियां हैं जहां हम कहते हैं कि जो कोर भी आपके पास हो, हम पांच अलग अलग कोर चला सकते हैं। हम बीस विभिन्न फिनटेक्स को एकीकृत कर सकते हैं। वे रिकॉर्ड के सिस्टम के रूप में कार्य करेंगे। बेशक हमें इसे संवाद सिस्टम के साथ समकालीन करने की आवश्यकता होती है, लेकिन ये सिस्टम मूल रूप से जारी रखकर और खाता बनकर काम कर सकते हैं।
आप, मैं मानता हूं कि इस बीच की परत प्रदान करते हैं।
बैकबेस भी ऐसा करता है, तो बैकबेस शीर्ष स्तर प्रदान करता है जो एक माइक्रो सर्विस आधारित इंजन कक्ष चैनल एग्नोस्टिक है। आपका मोबाइल ऐप, आपका वेब ऐप, आपका कॉल सेंटर, आपका मैनेजर है।
आप वहां किसी भी फिनटेक समाधान को एकीकृत करने में सक्षम हैं।
हाँ ठीक है, तो बैकबेस प्रदान कर रहा है, माफ़ कीजिए उसके बारे में, एकीकरण परत, क्षमा करें सहभागिता परत प्रदान करना, लेकिन साथ ही यह भी कि उस सहभागिता परत को बैक एंड, फिनटेक और कोर से कैसे जोड़ा जाए।
ठीक है, तो अब थोड़ी वास्तविकता की ओर चलते हैं। तो मुझे लगता है कि मैं एक खरीदार हूं, मैं इस अवधारणा को खरीदता हूं। सैद्धांतिक रूप से यह संरचना की दृष्टि से बिल्कुल सही है। जाहिर है कि हम ये सब कुछ बना सकते हैं और मैं IT संरचना को समझता हूं क्योंकि मेरी पृष्ठभूमि कुछ ऐसी ही है। मैं इस सार के अनुसार एक तकनीकी व्यक्ति नहीं हूं, लेकिन मैं इसे समझता हूं। पिछले कुछ वर्षों में इसे लागू करने में क्या कठिनाइयां आई हैं? तो वास्तविक चुनौतियां क्या हैं जो आप महसूस करते हैं और आपको क्यों लगता है कि ये चुनौतियां मौजूद हैं? क्योंकि आपके पास एक बड़ा परिवर्तन प्रबंधन प्रयास भी है।
मैं सोचता हूँ कि आपके साथ काम करने वाले संगठन को भी अलग तरह से सोचना होगा, क्योंकि आप जानते हैं उन्होंने खुद को एक विशेष पुरानी परंपरा पर प्रशिक्षित किया है, है ना? आपको क्या चुनौतियां दिखाई देती हैं?
मैं समझता हूं कि आपकी बात के अनुसार परिवर्तन प्रबंधन संभवतः सबसे बड़ा हिस्सा है। मैं सोचता हूं कि प्रौद्योगिकी कम है, प्रौद्योगिकी संभव है। यदि आप परिवर्तन प्रबंधन को देखें तो इसका एक सुनहरा नियम यह है कि हम मूल रूप से सीएक्सओ स्तर पर वरिष्ठ नेतृत्व टीम को देखते हैं। आप इसे संगठन में कुछ लोगों को आसानी से नहीं सौंप सकते। इसमें वास्तव में ऊपर से मार्गदर्शन, कोचिंग, प्रेरणा के साथ साथ निर्णय लेने की भी आवश्यकता है। और बेशक मैं हर कार्यक्रम ऐसा ही कर रहा हूँ, लेकिन हम अभी भी बहुत सारे लोगों को देखते हैं, ठीक है, चलो मोबाइल ऐप बना देते हैं, बाकी सब ठीक है, है ना? मैं सोचता हूँ कि यह बुनियादी रूप से बहुत अधिक है, लेकिन यह सिर्फ एक तरह का मामला है। हमने इस क्षेत्र में जो नेता देखे हैं, जैसे सऊदी नेशनल बैंक, मसरफ अल रयान, आप वास्तव में एक नेतृत्व टीम देखते हैं जो डेटाबेस पर गहराई से शामिल है। वे लगभग इसे एक प्रौद्योगिकी कंपनी की तरह चलाना शुरू कर देते हैं। वे अपने व्यापार लक्ष्यों, अपने व्यापार उद्देश्यों को सक्रिय संवाद के साथ मिलाते हैं जो आर्किटेक्ट और इंजीनियरिंग टीमों के साथ होता है, जिससे दृष्टि बन रही है। मुझे लगता है कि यह योजना व्यावहारिक है, पूरा नेतृत्व नहीं, पर इसका नेतृत्व करने के लिए लोगों का एक समूह होना ज़रूरी है। इसे मौजूदा सिस्टम में फिट करना बहुत मुश्किल नहीं होना चाहिए। यह सिर्फ काम है, यह सिर्फ क्षमता है।
पुराने प्रदायक कितने सहयोगी हैं?
यह अस्थिर होता है, अंततः उन्हें खुलना होगा, है ना?
क्योंकि उनके पास प्रतिस्पर्धी समाधान भी होते हैं, है ना?
हाँ, कभी कभी थोड़ा संघर्ष होता है। लोग कभी कभी इन एपीआई के लिए चार्ज करना शुरू कर देते हैं, इसलिए मूलतः उन्होंने रिकॉर्ड प्रणाली में जाने के लिए एक एपीआई कर लगाया। लेकिन मुझे लगता है कि इस प्रवृत्ति को नकारा नहीं जा सकता है। मुझे लगता है कि आप मूल से अलग होना चाहते हैं। आप इन विरासत प्रणाली, इन फ्रंट टू बैक समाधानों और सिलोएट समाधानों से अलग होना चाहते हैं। सभी लोग समझते हैं कि आप उस लॉक में संचालन जारी नहीं रख सकते, है ना? तो बैकबेस जैसे प्लेटफॉर्म मूल रूप से इन पुराने सिस्टमों से अलग होने के बारे में हैं। अब आपके पास उन्हें रखने का, उन्हें आंशिक रूप से प्रतिस्थापित करने का, उन्हें अन्य कोर प्रौद्योगिकियों, अधिक आधुनिक के साथ पूरक करने का विकल्प है। लेकिन आपके पास विकल्प है। यह लगभग दो गति संरचना की तरह है, है ना? आपके पास एक क्लासिक गति है, यह निम्न परिवर्तन आवृत्ति है, और फिर सहभागिता स्तर पर यही वह जगह है जहां आपको नवाचार करने और नवाचार को आगे बढ़ाने की आवश्यकता है। और मैं सोचता हूं कि संवाद स्तर में नवाचार पारंपरिक बैंकिंग से परे जाएगा। यह छोटे व्यवसाय मालिकों के लिए जीवनशैली बैंकिंग की तरह हो जाएगा, जो उनके व्यवसाय को चलाने के लिए एक ही स्थान पर उपलब्ध होगा। आप वास्तव में अंततः एक प्लेटफॉर्म व्यवसाय में चले जाते हैं, लेकिन जटिलता और कठिनाई का अंतिम भाग, लोग इसका दायरा थोड़ा बहुत बड़ा बना सकते हैं।
ठीक है, मैं इस पर आने वाला था, लेकिन कृपया।
नहीं, हाँ, तो मैं फिर से सोचता हूँ, ये वापस इस बात पर जाता है कि इसे धीरे धीरे करें, इसे मॉड्यूलर करें, इसे कंपोनेंट करें, और मैं कहूँगा कि किसी भी कार्यक्रम की सफलता जो छः महीने से लंबी हो, कम से कम पहले प्रदान करने के लिए समस्याग्रस्त है। ये बहुत लंबा है, तो इसे छोटा बनाओ, लेकिन जैसे कि यह कि एक संयोजनीय प्लेटफॉर्म है और क्योंकि यह संभवतः किसी भी यात्रा को पूरी तरह डिजिटल कर सकता है, आपको जल्दबाजी नहीं करनी। मुझे लगता है कि यह अच्छा है कि अब आपके पास एक पैराडाइम है जिसमें आप छोटे कदम ले सकते हैं, लेकिन बजाय डक टेपिंग करने के या बजाय एक और बिंदु समाधान खरीदने के, आप अब अंततः एक मॉडल में स्थानांतरित हो रहे हैं जहां आपके पास वास्तव में एक प्लेटफॉर्म है।
फिर दो प्रश्न और कृपया, ये एक पूछताछ नहीं है। यह अधिक लोगों को शिक्षित करने के बारे में है और वास्तव में मैं बहुत स्वार्थी हो रहा हूँ। मैं अपने आप को यहाँ शिक्षित कर रहा हूँ, है ना? हम उन्हीं ग्राहकों के साथ काम करते हैं, है ना? सच तो यह है कि मैं उन स्थानों को जानता हूँ जहाँ आप वर्तमान में कार्यान्वयन कर रहे हैं। मैं सलाहकार के रूप में बाट की दूसरी ओर हूँ। ठीक है, आपको शायद इसका ज्ञान नहीं होगा, लेकिन मैं उनका ज्ञान रखता हूँ और आपने कुछ नाम लिए, लेकिन मैं शो पर उनका नाम नहीं लूँगा। एक निर्भरता जो मैं वास्तव में देखना शुरू कर रहा हूँ वह यह है कि क्या अब व्यापारिक नेताओं से यह अपेक्षा नहीं बढ़ रही है कि वे उन चीज़ों को भी जानें जो वे नहीं जानते हैं। और मेरा मतलब है कि प्रौद्योगिकी एक गति से चल रही है जो मुझे लगता है ये अधिक तेज़ है और ये केवल तेज़ होता जा रहा है, है ना? अधिकांश व्यावसायिक नेता, आइए ईमानदार हों, आज और कल की समस्याओं का सामना कर रहे हैं, है ना? उनके पास तिमाही लक्ष्य हैं, आधा वार्षिक लक्ष्य मूल रूप से उससे आगे नहीं है। आप जानते हैं वार्षिक लक्ष्य बहुत आगे की बात है। तो क्या अब हम उन पर इतना निर्भर नहीं हो गए हैं कि वे वही कह सकें जो वे वास्तव में चाहते हैं, जबकि उन्हें वास्तव में पता ही नहीं है? और बैंक ग्राहकों से फीडबैक एकत्र करने में बहुत अच्छे नहीं हैं, है ना? जैसा कि मैंने कहा, बैंकों का निर्माण ग्राहकों से निरंतर फीडबैक एकत्र करने के लिए नहीं किया गया है, है ना? क्योंकि वे अधिक समय विनियमित होने में बिताते हैं। मैं कहूँगा कुछ बैंक अलग होते हैं, छोटे वाले शायद नए वाले, लेकिन पुराने वाले नहीं हैं। मेरा दूसरा प्रश्न है, और माफ़ कीजिए मैं बस दोनों प्रश्नों को एक साथ दे रहा हूं क्योंकि हो सकता है वे एक दूसरे से संबंधित हों। क्या मैं बस एक निर्भरता से पुराने निर्माण वाले खिलाड़ी को छोड़कर आप पर निर्भर हो जाता हूं, है ना? जैसे यह संगठन स्तर, यदि मैं उस शब्द का उपयोग कर सकता हूं जो फिर मेरे लिए सब कुछ संगठित कर रहा है, है ना? लेक्सी उतनी ही मानसिक मुद्दा है जितनी कि यह एक प्रौद्योगिकी मुद्दा है। तो मैं पहले प्रश्न का उत्तर कैसे दूं? और दूसरा प्रश्न है, क्या मैं बस अपनी निर्भरता को ए से बैकबेस पर स्थानांतरित कर रहा हूं?
हाँ, स्पष्ट है, शायद हम व्यावसायिक नेता प्रश्न के साथ शुरू कर सकते हैं, है ना? और मुझे लगता है कि यह सच है और स्पष्ट रूप से कहा जाए तो यह एक वैश्विक अवलोकन है और मुझे यहाँ विनम्र होना है, लेकिन अगर मैं स्वतंत्रता ले सकता हूँ तो हम मोटे तौर पर दो प्रकार के नेताओं को देखते हैं। एक श्रेणी मूल रूप से ऐसे लोगों की है जो टालमटोल करना जारी रखते हैं। वे तिमाही परिणामों को अनुकूलित करते हैं, लेकिन वे अपने संस्थान का मूल रूप से पुनर्निर्माण नहीं कर रहे हैं विभिन्न कारणों से।
और क्या वे बड़े बैंकों की ओर झुकते हैं या यह निरपेक्ष है?
मैं कहूंगा कि यह निरपेक्ष है, यह कम हो रहा है, लेकिन दस साल पहले की तुलना में स्थिति अब थोड़ी बेहतर हो गई है। लेकिन फिर भी आज भी आप ऐसे समूह देखते हैं जो ऐसा करना जारी रखते हैं। फिर वहाँ एक दूसरा समूह होता है और वह समूह है जिसके साथ हम काम करते हैं। वे निश्चित रूप से अधिक प्रगतिशील, महत्वाकांक्षी नेता होते हैं, लेकिन आप स्पष्ट रूप से नेतृत्व दलों में यह देखते हैं, आपके पास ऐसे लोगों का एक समूह होना चाहिए जो यात्रा के प्रति समर्पित हो। बैकबेस से इसका कोई लेना देना नहीं, बैकबेस सिर्फ एक संभावित साझेदार है। तो मैं सोचता हूं, और यह इन अधिक प्रगतिशील, महत्वाकांक्षी नेताओं के साथ काम करने का सुख है जो कुछ जोखिम लेते हैं, क्योंकि ये रूपांतरण कार्यक्रम जोखिम के बिना नहीं होते हैं। ये एक करियर सीमित करने वाली चाल हो सकती है, जैसा कि आप जानते हैं, है ना? इसलिए मैं उन प्रकार के नेताओं को सलाम करना चाहूंगा जो वास्तव में कहते हैं कि जब मैं इस संस्थान को छोड़ता हूं तो हम प्रतिबद्ध होते हैं, यह भविष्य के लिए तैयार है। और मैं वास्तव में सोचता हूं कि यह अस्तित्व का खतरा है, क्योंकि हम टाल मटोल करना जारी रख सकते हैं। और आप जानते हैं, तिमाही परिणाम अच्छे होंगे, शेयर बाजार इसे पसंद करेगा। लेकिन मूल रूप से समय के साथ आप संभवतः अपनी प्रतिस्पर्धिता को खोखला कर रहे हैं।
आप वास्तव में इस हिस्से की दुनिया में विश्वास करते हैं। हम अस्तित्व के खतरे में हैं, हम रिकॉर्ड लाभ कर रहे हैं। हमारा नेट मार्जिन इस क्षेत्र में यूरोप या यूएस के किसी भी बैंक से ढाई गुना है।
नहीं, बिल्कुल, मेरा मतलब है वित्तीय रूप से बिल्कुल भी कोई समस्या नहीं है। शायद कुछ लोग बहुत सारे पैसे भी कमा रहे हैं, तो बदलने की क्या ज़रूरत है, है ना? तो नहीं, वित्तीय रूप से कोई समस्या नहीं है। मुझे वास्तव में लगता है कि यह अंततः चुस्ती और लचीलापन के बारे में है। तो लागत, आय अनुपात, इन प्रकार के मापदंड, आंतरिक प्रक्रियाएं, जैसे कि अंततः मुझे लगता है कि हम एक दुनिया में जा रहे हैं जहां जो भी एक ग्राहक करना चाहता है वह स्वाभाविक रूप से मोबाइल वातावरण में सीधे सक्षम होता है। यह सीधे प्रसंस्करण के लिए है और जहां आवश्यक हो वहां स्वचालित रूप से ग्राहक सहायता, मानव सहायता आदि उपलब्ध है। तो देखो, लेकिन यदि आप आज के मोबाइल एप्लीकेशन देखते हैं तो वे काफ़ी साधारण हैं। यदि मैं कहता हूं कि बुनियादी रूप से ये पहली पीढ़ी के मोबाइल ऐप्स, लोग सोचते हैं कि ठीक है, बढ़िया, लेकिन किसी तरह से यह सिर्फ कमियों को छिपाने का निरर्थक प्रयास है। इसका मतलब आप मूल समस्याओं का समाधान नहीं करते हैं। आप नहीं करते, है ना? मैंने मोबाइल ऐप्स देखे हैं पाँच सितारा रेटिंग पीछे की ओर। लोगों को डेटा प्रविष्टि मैन्युअली करनी पड़ती है।
मैं सुनिश्चित हूं, मैं सुनिश्चित हूं कि यह सच है।
ये हो रहा है, ये एक पैमाने पर हो रहा है, है ना? यदि मैं एक सामान्य धनी ग्राहक हूं तो मुझे सभी की तरह वही ऐप मिलती है। अतः इसमें कोई संदेह नहीं है, यद्यपि हमारे पास सभी विपणन खंड और ग्राहक खंड हैं। मैं आपको बस एक सामान्य लेन देन की तरह देख रहा हूं।
प्रौद्योगिकी उन सभी सेगमेंट मुद्दे को सामान्य बना देती है।
एक तरह से लोग इन मोबाइल ऐप्स को लेकर कितने उत्साहित और गर्वित हैं, मूल रूप से शायद ये स्पष्ट रूप से पहली पीढ़ी के हैं, ठीक है, हमें एक ऐसी दुनिया में जाना है जो कहीं अधिक उन्नत है। तो एक मंच पर आप ग्राहकों और कर्मचारियों के साथ प्रत्येक बातचीत का संचालन करते हैं, एक वास्तविकता, अलग अलग स्टोव पाइप नहीं। उस ग्राहक अनुभव में सब कुछ कुछ ही सेकंड में होना चाहिए, है ना? और अंततः इन मोबाइल ऐप्स को संरचनात्मक होना चाहिए। तो आप लॉग इन करते हैं, ये आपको पहचानेगा आप उस ग्राहक सेगमेंट में हैं, तो आपका डैशबोर्ड सभी विभिन्न तत्व segment A B C D के आधार पर होते हैं। अगर आपके पास अपने घर में लोग हैं तो आप अपने ड्राइवर को आमंत्रित कर सकते हैं, आप उसे कार्ड दे सकते हैं, आप अपने बच्चों को ऐसे ही आमंत्रित कर सकते हैं। यह बहु उपयोगकर्ता और बहु सेगमेंट है। मुझे लगता है कि दुनिया वास्तव में उस दिशा में जा रही है।
हाँ, नहीं, मैं आपसे सहमत हूं।
इनमें से कोई भी ऐप वहां नहीं है, लेकिन जैसे अपने मूल प्रश्न पर वापस जाएं, हाँ, वो इस प्रकार की दृष्टि की ज़रूरत होती है और हम खुशकिस्मत हैं कि अधिकतर सीआईओ, सीटीओ, रिटेल के प्रमुख, व्यापार बैंकिंग के प्रमुख मूल रूप से कहते हैं कि मैं प्रतिस्पर्धी होना चाहता हूं और मैं समझता हूं कि मुझे भी थोड़ा और बनना है, मुझे अपने ऑपरेटिंग मॉडल में ज़्यादा टेक्नोलॉजी कंपनी के डीएनए को शामिल करना है और यह इनमें से कुछ लोगों के लिए एक व्यक्तिगत सीखने की अवस्था है। वे इसे लेने में खुश हैं।
और मुझे लगता है कि उनमें से कुछ अच्छा काम कर रहे हैं। मुझे लगता है कि उनमें से कुछ परिवर्तन कर रहे हैं। मुझे लगता है हम देख सकते हैं कि कुछ वरिष्ठ नेताओं का डीएनए अलग हो रहा है, उनकी पृष्ठभूमि अलग है, है ना?
मुझे लगता है संगठन उस जोखिम को ले रहे हैं। मेरे प्रश्न का दूसरा हिस्सा। तो क्या मैं भविष्य में एक लेक्सी से दूसरी लेक्सी की ओर बढ़ जाऊं जिसमें गति बनी रहे?
हाँ, खैर लेगेसी का हमेशा जोखिम होता है, है ना? इसलिए मुझे लगता है कि यहाँ उपस्थित सभी लोगों के लिए यह सबसे बड़ी बात है, क्योंकि आज आप जो मोबाइल ऐप बना रहे हैं वह संभवतः पहले से ही पुराना है। तो ये एक तरह से निराशाजनक बात है, है ना? तो हमारा सूत्र है कि इसे जितना संभव हो सके खुला बनाना। तो हमने कहा जैसे यह विशेष रूप से व्यवहार्य होने के लिए पूरी तरह से खुला होना चाहिए और इसे खुले स्रोत ढांचे और खुले स्रोत डेवलपर मानकों को स्वीकार करने की आवश्यकता है। तो आप एक बैक बेस्ड डेवलपर की तलाश में नहीं हैं, आप एक स्विफ्ट डेवलपर, एक एंड्रॉयड डेवलपर, कॉटलिन डेवलपर, सामान्य खुले मुख्यधारा प्रौद्योगिकी की तलाश में हैं। तो ओपन डेवलपर पारिस्थितिकी तंत्र एक है ताकि लोग अपने खुद के डेवलपर उपकरण ला सकें, अपना कौशल ला सकें आदि। और दूसरा, प्लेटफॉर्म पूरी तरह से वहाँ है, आप तेज़ी से आगे बढ़ने के लिए थोड़ा हटकर कुछ भी अपना सकते हैं। हम उन्हें मॉडल बैंक्स कहते हैं। तो वह गति तत्व है। और हाँ, अगर आप अपनाते हैं तो बैक बेस भी इसे बनाए रखेगा और आप बैक बेस पर निर्भर होंगे। लेकिन बदले में आपके पास मेंटेनेंस की सिरदर्द नहीं होती है और आपको निरंतर नवाचार मिलता है। तो ये एक समझौता है जहां आप इसे अपनाएंगे और आप इसे बनाए रखेंगे और इसके आगे आप कस्टम निर्माण कर सकते हैं। तो आपके पास भेदभाव करने की स्वतंत्रता है और आपके पास एक या अधिक इन हाउस विकास टीमें हो सकती हैं, कोई बैक बेस नहीं, और आप इस प्लेटफॉर्म पर नवाचार भी कर सकते हैं। तो वह बिना सिर वाला है।
तो आप विकल्प देते हैं कि अगर आप पुरानी धरोहर में नहीं जाना चाहते हैं तो आप धरोहर में जाने का चयन कर सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है यह बैंक पर निर्भर करता है कि उन्हें निरंतर नवाचार करने की मानसिकता रखनी चाहिए। लेकिन आपका प्लेटफॉर्म आपको ऐसा करने की अनुमति देता है क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि सब कुछ वापस बैकबेस में आना होता है।
आपने जो सुझाव दिया है, मैं सोचता हूं कि आइए देखें कि अगला सबसे अच्छा विकल्प क्या है, खासकर मध्य पूर्व में। हम बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन देखते हैं जो या तो इन हाउस निर्मित होते हैं या फिर सिस्टम इंटीग्रेटर द्वारा निर्मित होते हैं।
बहुत सारे सिस्टम इंटीग्रेटर्स ने अपने द्वारा किए गए इन कार्यों के आधार पर अपने उत्पाद बनाए हैं।
और क्या ये एक ओपन मॉडल है? शायद नहीं, बिल्कुल नहीं, है ना? और इससे भी अधिक चिंता की बात है। तो अब आपके पास कस्टम विकास पर एक लॉक है। तो या तो आप मूल डेवलपर्स पर निर्भर हैं जो प्रतिभा की तरह काम नहीं कर रहे हैं, या आप मूल रूप से एक सिस्टम इंटीग्रेटर पर निर्भर हैं जिसे legacy digital mobile legacy application को बनाए रखने और डक्ट टेप की आवश्यकता है। मुझे लगता है हमें पहले ही डिजिटल स्तर पर एक लीगेसी मिल चुकी है। तो एक तरह से मुझे लगता है कि यह ऐसा है, मान लीजिए ये एक परिपक्वता स्तर है जहां हम कहते हैं कि अगला कदम कम से कम एक औद्योगिक मंच है, है ना? आप इतना सारा कस्टम विकास और आधारभूत संरचना का काम क्यों करेंगे? बस वही चीज़ क्यों नहीं? आप अपना स्वयं का भौतिक डेटा सेंटर क्यों रखना चाहेंगे और क्लाउड पर क्यों नहीं जाएंगे? मैं सोचता हूं आप अपने स्वयं के मशीन लर्निंग एल्गोरिदम क्यों बनाना चाहते हैं? आधारभूत मॉडलों को पता होता है कि आप इसके आधार पर नवाचार करने जा रहे हैं। तो मैं सोचता हूं कि एक प्रमुख परिवर्तन होने वाला है। और निश्चित रूप से मैं थोड़ा पक्षपाती हूं, लेकिन मुझे सचमुच लगता है कि प्लेटफार्मों में बदलाव होने जा रहा है। वाइट लेबल प्लेटफॉर्म जो औद्योगिक हैं, जहां बैंक शीर्ष पर नवाचार कर सकते हैं।
तो चलिए मैं इसे दूसरे पक्ष के लिए थोड़ा नरम कर देता हूँ, है ना? तो मैं पूरी तरह सहमत हूँ, ठीक है? आप नवीनीकरण करना चाहते हैं, आप बाजार में तेज चाहते हैं, आपको क्लाउड पे होना होगा, आप सब कुछ कस्टम बिल्ट नहीं कर सकते, आपके पास सब कुछ इन हाउस नहीं हो सकता। लेकिन फिर आप इसे उन देशों तक सीमित कर देते हैं जहां डेटा रेजिडेंसी कानून काफ़ी प्रतिबंधात्मक है। क्या आपके सामने साइबर सुरक्षा के खतरे बहुत अधिक हैं, है ना? आपके पास नए सिस्टमों की उद्यम लचीलापन के मामले में अन्य प्रकार की चुनौतियां हैं। तो आप कैसे, आप जानते हैं, जहां मैं एक नए युग के प्लेटफॉर्म को बुलाता हूं जो इन सभी प्रगतिशील मानसिकताओं के साथ बनाया गया है, खुद को दुनिया के उन हिस्सों में फिर से जोड़ता है जहां हम वर्तमान में बैठे हैं, जो अत्यधिक प्रगतिशील हैं। मुझे गलत मत समझिए, मैं सोचता हूं कि यहाँ बैंकिंग काफ़ी प्रगतिशील है, ठीक है, लेकिन पर्यावरण इसे इतना आसान नहीं बनाता है, है ना? आप राज्य के बारे में बात कर सकते हैं। हम, आप जानते हैं, उदाहरण के लिए आप बैकबेस को एक देश से दूसरे देश, एक बाजार से दूसरे बाजार तक कैसे ले जाते हैं और फिर भी उन शब्दों का उपयोग करते हैं जिन्हें मैंने आपके शोध पत्रों में पढ़ा है, कंपोजेबल प्लेटफॉर्म, ग्राहक केंद्रित जुड़ाव और अन्य, आप जानते हैं, क्योंकि ये चीज़ें कठिन से कठिन होती जाती हैं। तो यदि आप इस शब्द का प्रयोग करें तो बैकबेस के अंदर किस प्रकार की आंतरिक मानसिकता है जो आपको स्वयं को पुनः आविष्कृत करने की अनुमति देती है?
वास्तव में शायद वहां हैं, ये पूरी तरह से संभव है। तो बस
स्पष्ट रूप से यह संभव है, आप इसे कर रहे हैं। हाँ,
जैसे कि हमारे पास दुनिया भर में 120 से अधिक बैंक हैं और यह लगभग हर महाद्वीप पर है। तो यह लैटिन से मध्य पूर्व, अफ्रीका, यूरोप, यूएस आदि तक जाता है। बैकबेस प्लेटफॉर्म का कोड बेस एक ही आर्किटेक्चर, एक ही प्लेटफॉर्म, एक ही कोड बेस है। तो यह वास्तव में एक सचमुच वैश्विक उत्पाद है। हमारे पास उस प्लेटफॉर्म पर काम करने और उसे बनाए रखने के लिए लगभग हज़ार लोग हैं। यह प्लेटफॉर्म मूल रूप से माइक्रो सर्विसेज का एक सेट है जो हेडलेस है, जो एक प्रकार की क्षमता प्रदान करता है। वास्तव में प्रत्येक बैंक को इसे स्वयं करना चाहिए। तो सोचिए कि वहाँ क्या हो रहा है। जैसे कि आपके पास सभी पुराने सिस्टम हैं। मुद्दा यह है कि वे खंडित हैं, पुराने हैं, बंद हैं, अलग हैं, लेकिन इन पुराने एप्लीकेशनों के अंदर आपके पास बहुत सारा मूल्यवान व्यावसायिक तर्क है। तो व्यावसायिक तर्क इन मोनोलिथ में बंधा हुआ है। इसलिए पिछले दस वर्षों में हमने जो किया है वह मूल रूप से उस सभी व्यावसायिक तर्क का विश्लेषण है, चाहे वह उपभोक्ता बैंकिंग के लिए हो या वाणिज्यिक बैंकिंग के लिए, और हमने मूल रूप से उसका विश्लेषण किया और उसे लीगेसी से अलग किया तथा मूल रूप से उसे एक आधुनिक क्लाउड आधारित माइक्रो सर्विस आधारित आर्किटेक्चर में पुनः क्रियान्वित किया। तो आप मूल्यवान क्षमताओं के साथ मोनोलिथ से लेगो में जाते हैं और लेगो विभिन्न स्तरों में अच्छी तरह से संगठित होता है। यह कुछ है जिसे आप किसी भी क्लाउड में तैनात कर सकते हैं और आप इसे किसी भी डाटा सेंटर में भी तैनात कर सकते हैं। तो मूल रूप से एकमात्र सीमा यह है कि क्या आपके पास एक स्थानीय डाटा सेंटर है, फिर आपका डाटा सेंटर वहां होगा। आपका डाटा अच्छा है, केंद्रीय बैंक ठीक है, तो राज्य में भी अगर आपके पास ओरेकल या गूगल के साथ क्लाउड है
तो आप अपने डाटा सेंटर्स पर निजी क्लाउड कर सकते हैं।
हाँ, तो ये माइक्रो सर्विसेज मूल रूप से क्लाउड एग्नोस्टिक हैं और आप मूल रूप से एक बैंक के रूप में आप केवल उस क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर को चुनते हैं जिसकी अनुमति आपका केंद्रीय बैंक आपको देता है।
और वह आपको अनुमति देता है। तो आपने 120 कार्यान्वयनों पर या 120 बैंकों में अधिकांश कार्यान्वयन को स्थानांतरित कर दिया है, माफ कीजिए।
नहीं, कोई बात नहीं।
ठीक है, ये काफ़ी अच्छी संख्या है, है ना?
ये काफ़ी प्रभावशाली है। उम, आपके बहुत से नए युग के प्रतिस्पर्धियों की कहानी काफ़ी हद तक एक जैसी है। अगर मैं यह कह सकता हूं कि वे इसे किस तरह से पेश करते हैं, ठीक है, वे सभी थोड़े अलग कोण से आते हैं। आप लोगों में ऐसी क्या बात है जो उनसे अलग है जिससे आप बहु बाजार, बहु महाद्वीप में इस गति से विस्तार कर पाए हैं?
मुझे नहीं पता कि आपके दिमाग में कौन से हैं।
खैर, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन आप जानते हैं ऐसे आधा दर्जन लोग हैं, आप जानते हैं जो हैं।
मैं आपको अपना दृष्टिकोण बताता हूं। मुझे लगता है कि हम अभी भी कस्टम बेस्पोक एप्लीकेशन के प्रतिस्थापन पर काम कर रहे हैं। तो एक तरह से जो कस्टम निर्मित हैं, लोग अब समझते करते हैं कि अरे ये मेरी पहली या दूसरी पीढ़ी थी, मैं एक मंच दृष्टिकोण, औद्योगिक दृष्टिकोण में जाना चाहता हूं, लेकिन मैं अभी भी शीर्ष पर निर्माण करने की स्वतंत्रता चाहता हूं। हम मूल रूप से इसे त्वरित निर्माण कहते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि बेस्पोक सॉफ्टवेयर विकास किसी प्रकार से बैकबेस के लिए प्रतिस्पर्धी है और मुझे लगता है कि ये एक प्लेटफॉर्म मॉडल में जाने के लिए बहुत आकर्षक आरओआई है। आपको प्लम्बिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऊपर नवीनीकरण करते हैं। दूसरा है कोर बैंकिंग प्रदाता। और आपकी बात पर, या शायद मुझे आपकी बात को अनदेखा नहीं करना चाहिए, लेकिन जैसे जो आप सामान्य रूप से देखते हैं वह ये है कि वे बंधक रखने की कोशिश करते हैं क्योंकि वे कोर करना चाहते हैं, लेकिन वे चैनल लेयर भी करना चाहते हैं और वे मूल रूप से आगे से पीछे तक का दावा करते हैं। और मुझे लगता है कि यह प्रत्येक बैंकिंग कार्यकारी के लिए एक बहुत ही मौलिक विकल्प है। क्या आप इन बंद मॉडलों में संचालन करना जारी रखना चाहते हैं या क्या आप अपने कोर प्रदाता से अलग करना चाहते हैं? मुझे लगता है कि हम जिस बैंक की बात करते हैं और उद्योग में अधिकांश लोग ऐसा सोचते हैं, मुझे लगता है कि कई कारणों को विघटित करना और अलग करना एक बहुत ही समझदारी भरा विचार है। आप अपने पुराने लीगेसी सिस्टम को रख सकते हैं, आप मूल रूप से अपने कोर का जीवन चक्र बढ़ा सकते हैं, आपको इसे बदलने की आवश्यकता नहीं है। मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग ये तथ्य समझने में गलती कर रहे हैं कि उन्हें कोर नवीनीकरण करने की आवश्यकता है, जबकि आपको चैनल नवीनीकरण की आवश्यकता है।
मुझे लगता है लोग इसे समझ रहे हैं। मैं व्यक्तिगत रूप से सोचता हूं कि लोग इसे समझ रहे हैं। कम से कम जिन ग्राहकों से हम बात कर रहे हैं वे कोर से अलग होने की इस अवधारणा को समझते हैं, कोर को कुछ समय के लिए वैसा ही रखते हैं, उसके चारों ओर नवाचार करते हैं और फिर अंततः यदि कोर को स्थानांतरित करना है तो वह स्थानांतरित होता है, है ना? ये सब एक साथ किया जाना चाहिए क्योंकि फिर ये एक तीन चार साल की परियोजना है। आप जानते हैं, परियोजना शुरू करने वाले सीईओ अब वहां नहीं हैं इत्यादि। मुझे लगता है कि मेरा प्रश्न ये था कि हर कोई समझता है कि यहाँ तक कि लीगेसी खिलाड़ी भी वास्तव में इसे समझते हैं और वे भी समाधान के साथ आगे आ रहे हैं, नए युग के खिलाड़ी भी सामने आ रहे हैं। तो मैं कुछ हद तक समझ रहा हूं और शायद आप इस सवाल का जवाब नहीं देना चाहते, लेकिन बैकबेस के बारे में यहाँ रहस्य क्या है? वह रहस्य क्या है जो आपको ए बी सी से अलग करता है? मैं स्पष्ट कारणों से नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि उनमें से कुछ लोग शो में आ चुके हैं।
ठीक है, कस्टम डेवलप, हमने कोर बैंकिंग डिकपलिंग पर चर्चा की। मुझे लगता है कि अगर आप नए युग की क्षमताओं को देखें तो शायद एक और तत्व है जो कम कोडिंग है। मुझे लगता है कि यह एक हद तक मदद कर सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि कम कोडिंग यूआई उत्पन्न कर रही है और मुझे लगता है कि उपभोक्ता संबंधी एप्लीकेशन के लिए आप अधिक शिल्प कौशल देखना चाहते हैं। आप जानते हैं कि इसे टेम्पलेट तरीके से नहीं करना चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि ये मोटे तौर पर वैसे विकल्प हैं जो हम बाजार में देखते हैं। तो बैकबेस कहाँ खड़ा है? मुझे लगता है कि बैकबेस के साथ मुख्य अंतर यह है कि मुझे लगता है कि पिछले पंद्रह वर्षों से ऐसा करने से हमें एक बढ़त मिली है।
जहां हमारे पास, मुझे लगता है कि वहां बिंदु समाधान है। ये कंपनी ऋण उपलब्ध कराएगी, यह कंपनी ऑनबोर्डिंग और केवाईसी करेगी। इनमें से बहुत से लोग मूल रूप से परिदृश्य के कुछ हिस्सों को संभालते हैं। सर्वश्रेष्ठ नस्ल जहां बैकबेस के साथ आ, मुझे लगता है हम अब उस बिंदु पर पहुंचते हैं जहां हमारे पास एक सामान्य प्लेटफॉर्म है जो बैंक को पूरी तरह से डिजिटल कर सकता है। इस प्रकार आप अपनी आवश्यकता के अनुसार आईटी प्लेटफॉर्मों की संख्या को व्यापक रूप से सरल बना सकेंगे। आप शायद अपने कोर को ले लेंगे, शायद आपको सीआरएम की आवश्यकता हो, हाँ या नहीं, और आपके पास एक संगठनात्मक परत प्लेटफॉर्म है जो एकीकृत करेगा। ये काफ़ी है, इसलिए मुझे लगता है कि आपके पास जो कंपनियां हैं वे शायद बैकबेस प्लेटफॉर्म के साथ संपूरक भी होंगी। हम इसे बैकबेस फिनटेक मार्केट प्लेस कहते हैं, जहां आपके पास 80 से अधिक विभिन्न fintechs, KYC, AML, credit score data है।
जो आपके से जुड़े हुए हैं।
हाँ, आप वास्तव में प्लेटफॉर्म है जो इन सभी क्षमताओं को संग्रहित कर रहा है। और मैं सचमुच सोचता हूं कि यह मध्य पूर्व में एक और बड़ा अवसर है। वहां बहुत सारी फिनटेक नवीनीकरण है, लेकिन यह अकेला है। यह मास्टर कार्ड्स के साथ है, ये सभी अलग अलग खिलाड़ियों के साथ है, है ना? और बहुत ही शक्तिशाली क्षमताएं, एपीआई और डेटा। वह ऑन ऑर्केस्ट्रेशन और एंगेजमेंट प्लेटफॉर्म कहाँ है जो आपको एक साथ लाता है? इसके बारे में सोचें, उदाहरण के लिए ग्राहक ऑनबोर्डिंग या केवाईसी से एक नए ग्राहक की ऑनबोर्डिंग, एएमएल चेक, सरकारी ऑनबोर्डिंग प्रावधान में ग्राहक, वर्चुअल कार्ड जारी करना, वॉलेट में भेजना, भौतिक कार्ड की शिपिंग करना, यह एक यात्रा है, है ना? आपको इस यात्रा के लिए संभवतः चार या पांच अलग अलग फिनटेक या क्षमताओं की आवश्यकता होगी। बैकबेस जैसा प्लेटफॉर्म इन चीज़ों को एक साथ लाने के लिए एक व्यापक ऑर्केस्ट्रेशन परत के रूप में आता है।
ठीक है, तो चलिए भविष्य की ओर देखते हैं, है ना? जैसा कि आपने कहा, आमतौर पर प्लेटफॉर्म विकसित होने लगते हैं। खैर, आपने ये नहीं कहा, मैं तो ये कहूंगा कि यह पारिस्थितिकी तंत्रों में विकसित होना शुरू हो गया है। हाँ, सही है, क्योंकि जो आपने चित्र बनाया है वह ये है कि ये एक प्लेटफॉर्म है जिस पर आप इसे बनाते हैं, है ना? आप इन सभी, आप जानते हैं, वाह, फिनटेक्स जो एक विशिष्ट समस्या को एक विशिष्ट समस्या के लिए निर्देशित कर रहे हैं। लेकिन फिर इससे कुल मिलाकर मेरा अनुमान है बैंक द्वारा भुगतान की जाने वाली राशि का हिस्सा लेना शुरू हो जाता है। और ईमानदारी से कहें तो इन सभी फिनटेक के पास बैंक में और अधिक पैठ बनाने की योजना भी है, क्योंकि अंततः वे प्लेटफॉर्म की दया के आश्रय में नहीं रहना चाहते, क्योंकि आपकी जगह कोई और ले सकता है, है ना? आप पीछे की संस्था जो कि बैंक है के साथ संबंध बनाना चाहते हैं, है ना? और आप कहेंगे हाँ, वाणिज्यिक संबंध अभी भी बैंक के साथ हो सकते हैं और आप ऐसा होने में सक्षम बना रहे हैं। लेकिन क्या बैकबेस के लिए एक स्वाभाविक प्रवृत्ति नहीं है? क्या आप कुछ जानते हैं? हमें इन क्षमताओं को विकसित करना शुरू कर देना चाहिए जिनका सभी ग्राहकों के लिए बार बार उपयोग हो सके, जो निश्चित रूप से हमारे उत्पाद हैं, है ना? हम वास्तव में विभिन्न खिलाड़ियों के साथ क्यों काम कर रहे हैं? हम अभी भी विभिन्न खिलाड़ियों के साथ खेल सकते हैं, लेकिन हम इसमें बैकबेस खेल को भी शामिल करना चाहते हैं, है ना? आपके विचार में आगे चलकर इसका क्या परिणाम होगा? ये आप जानते हैं, क्योंकि ये कोई आसान काम नहीं होगा, क्योंकि तब लोग आप पर भरोसा नहीं करेंगे। आप जानते हैं, फिनटेक कह सकता है, आपको कुछ पता है, ठीक है, हम बैकबेस के साथ काम करना चाहते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि बैकबेस हमें शायद छः महीने के लिए उपयोग करेगा और फिर अंत में हमें किसी और या कुछ और से बदल देगा। अब आप इसे किस रूप में देखते हैं?
हाँ, उम, ठीक है।
मैं जानता हूं, मैं आपको एक अजीब स्थिति में डाल रहा हूं।
लेकिन नहीं, ये ऐसा है, ठीक है, सकारात्मक पक्ष ये है कि फिनटेक्स को बैकबेस जैसे प्लेटफॉर्म में एकीकरण करने के लिए बहुत सारे बैंकों को वास्तव में एक बैंक के साथ अनुबंध करने में छः से नौ महीने लगते हैं।
और सिर्फ ये नहीं सर, वे आप पर भरोसा करते हैं। आप एंटरप्राइज हैं, आप सुरक्षित हैं, आप सुरक्षित हैं। मैं आपसे सहमत हूं।
हाँ, अतः बैंक को वास्तविक लाभ यह है कि कम से कम एक अनुबंध, एक चालान से आप मूलतः एक बाजार की तरह काम करना शुरू कर देते हैं और आप खरीद का बोझ आदि हटा देते हैं, जो फिनटेक के लिए आकर्षक है। दूसरी ओर हमें प्लेटफॉर्म को इस तरह से तैयार करना था। मैं आपको दो उदाहरण दूंगा। उदाहरण के लिए ओपन बैंकिंग में खाता एकत्रीकरण के लिए यह एक परिवर्तनशील संरचना होनी चाहिए। इसलिए हम किसी भी प्रदाता को बदल सकते हैं और आपको वैकल्पिकता देने की आवश्यकता है ताकि हम कह सकें कि आपके क्षेत्र में आप चुन सकते हैं। तो हम मूल रूप से ट्रैफिक को रूट कर सकते हैं, है ना? धोखाधड़ी का पता लगाने के साथ भी ऐसा ही है, जैसे कि ये एक एपीआई कॉल है और इनमें से अधिकांश चीज़ें मूल रूप से एपीआई कॉल हैं और फिनटेक वॉल्यूम की तलाश में हैं, लेकिन उन्हें यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि मूल्य निर्धारण और विभेदीकरण में उनकी अपनी प्रतिस्पर्धात्मकता है। तो इसमें परिवर्तनीयता का एक स्तर है, लेकिन अकेले होने का भी अपना मूल्य है। लेकिन पूर्व एकीकृत यात्राओं के भाग के रूप में, वितरण के भाग के रूप में मूल्य शायद आप जानते हैं एक प्लस एक पाँच है। तो मैं सोचता हूं कि ये बाजार के गतिशीलता हैं।
और आप अब ऐसा कर रहे हैं। क्या आप जाने से पहले इनमें से कुछ समाधानों को एकीकृत कर रहे हैं?
निश्चित रूप से हाँ, बड़े पैमाने पर आपको इसे क्षेत्र के अनुसार करना होगा।
हाँ, स्पष्ट रूप से ऐसा होना चाहिए।
हाँ, और जो शायद इससे भी अधिक महत्वपूर्ण है वह यह कि एकीकरण परत को ग्रैंड सेंट्रल कहा जाता है। ग्रैंड सेंट्रल, जैसा कि नाम से पता चलता है, यह मूल रूप से सभी को एक सामान्य डोमेन मॉडल में लाने के लिए रेल प्रदान कर रहा है। तो यह बहुत अच्छा है क्योंकि फिर सभी अपस्ट्रीम इसे एक ही एपीआई और एक ही डोमेन मॉडल के माध्यम से उपभोग कर सकते हैं। ये एक एकीकृत एपीआई है, जो हमें पता है वह वास्तव में फिनटेक्स को प्रोत्साहित करता है। वे इसे बना सकते हैं, ये एक ओपन सैंडबॉक्स है, तो वे वास्तव में अपना स्वयं का एकीकरण भी कर सकते हैं। तो बैकबेस कोई बाधा नहीं है, बैंक कनेक्टर बनाने का निर्णय ले सकता है, फिनटेक कनेक्टर सिस्टम इंटीग्रेटर्स बना सकती हैं। ये एक पूरी तरह से खुला पारिस्थितिकी तंत्र है। तो इस अर्थ में मुझे लगता है कि किसी भी व्यवसाय मॉडल में आपको कभी भी स्वयं अड़चन नहीं बनना चाहिए और आपको ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। मुझे लगता है कि ये बाजार के लिए हमारी प्रतिज्ञा भी है, खुला नवाचार, हेडलेस प्लेटफॉर्म, यूआई में खुला नवाचार, खुले डेवलपर्स, हर कोई विकसित कर सकता है, हर कोई प्लेटफॉर्म को अपनी क्षमताओं के साथ विस्तारित कर सकता है और हर कोई एकीकरण कर सकता है। तो प्लेटफॉर्म का अपस्ट्रीम खुला है, डाउनस्ट्रीम खुला है और क्षैतिज रूप से भी आप इसे किसी भी चीज़ के साथ जोड़ सकते हैं और वह खुलापन, विडंबना स्वरूप बहुत आकर्षक है।
यह है, लेकिन क्या इसे प्रबंधित करना कठिन नहीं है?
हाँ, इसे प्रबंधित करना कठिन है।
मैं तो सोचूंगा, है ना, क्योंकि आपको अभी भी खेल के नियम निर्धारित करने हैं, है ना? हाँ, क्योंकि अंत में आप एक बड़े बैंक से जुड़ रहे हैं जो अत्यधिक नियामित है और आप जानते हैं इसमें संवेदनशील डेटा होता है और वगैरह वगैरह। अब मैं विषय पर आता हूं, अब मैं थोड़ा और बात करना चाहता हूं। तो आप जानते हैं हम एआई के बारे में बात करते हैं और हम ब्लॉकचेन के बारे में बात करते हैं।
और आप जानते हैं, हम अब बैंकिंग के मामले में उभरते हुए ब्लॉकचेन प्लेटफॉर्मों के बारे में बात करते हैं। मैं हाल ही में एक संस्थापक से मिला था जो वितरित लेखा और ब्लॉकचेन प्लेटफॉर्म पर आधारित पूरे बैंक का निर्माण कर रहा है है ना? वह वास्तव में इसे पूर्वी यूरोप में शुरू कर रहे हैं क्योंकि वहाँ विनियमन अधिक प्रगतिशील था, जिससे उन्हें ऐसा करने की अनुमति मिली। हाँ, आप बैकबेस के रूप में क्या कर रहे हैं? आपको पता है एआई अस्तित्व में है, एमएल बीस तीस वर्षों से अस्तित्व में है, लेकिन मैं उन चीज़ों के बारे में बात कर रहा हूं जिनके बारे में हम आजकल सुनते हैं, है ना? जनरेटिव एआई, एलएमएस इत्यादि। आप इन प्रौद्योगिकियों को अपने प्लेटफॉर्म में लाने के मामले में क्या कर रहे हैं और वास्तव में बैंकों की सहायता कर रहे हैं उस यात्रा पर आने के लिए? क्योंकि ईमानदारी से कहें तो अगर मैं ऐसा कह सकूं तो वे बहुत सी चीज़ों को जीवंत बनाने के लिए आप लोगों पर काफ़ी हद तक निर्भर होंगे, ठीक है?
मुझे लगता है कि दो चीज़ें हैं। ये एक तरह की पूर्व आवश्यकताएं हैं जो उन्हें स्थापित करती हैं और इससे बैंकों को यह सुनिश्चित करने में मदद मिलती है कि उनके पास एकीकृत डेटा लेक है। तो फिर से यह ग्रैंड सेंट्रल प्लेटफॉर्म वास्तव में बैंकों की सहायता करता है ताकि वे किसी भी स्रोत से डेटा प्राप्त कर सकें। आपके पास इन डेटा पाइपलाइनों की आवश्यकता होती है, ठीक है? बैंक के अंदर से, बाहरी बैंकों से लेकर।
आपके पास डेटा नहीं है जो उपयोगकर्ताओं के पास है।
ठीक है, बिल्कुल, ये इतना सरल है। बिल्कुल। तो आप या तो बैकबेस डेटा लेक का उपयोग कर सकते हैं जो प्लेटफॉर्म का हिस्सा है, या आप स्नोफ्लेक ले सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सुनिश्चित करें कि डेटा एक ही स्थान पर हो। फिर दूसरी बात, आप विभिन्न क्षेत्रों को देखते हैं जहां हम लोगों को प्रेरित करने के लिए एल्गोरिदम को बारीकी से संशोधित कर सकते हैं और ये उन्हें धोखाधड़ी से बचाने में, उन्हें खर्च करने, बचत करने, निवेश करने में मदद कर सकता है। और मुझे लगता है कि ये बहुत विशिष्ट सीखने के मॉडल हैं जिन्हें हमारी एआई टीम आज बना रही है और वे प्लेटफॉर्म में सीधे एम्बेड किए गए हैं। आप हमारे मॉडल ले सकते हैं, लेकिन आप अपने खुद के मॉडल भी बना सकते हैं। तो ये हमेशा अपनाने या बनाने जैसा है। तो इस अर्थ में यह मशीन लर्निंग एल्गोरिदम के साथ एक बुनियादी ढांचे का घटक है और फिर एक विशिष्ट स्थानीय संदर्भ में तैयार प्रशिक्षित मॉडल है। मेरा मानना है कि यह सब बैंकिंग को अधिक स्मार्ट बनाने के लिए है, तो ये एक प्रमुख क्षेत्र है। दूसरा क्षेत्र शायद और अधिक प्रभावशाली हो सकता है। मुझे वास्तव में लगता है कि प्रोग्रामिंग अंततः एक भाषा है और यह बहुत अनुमानित होती है। यदि आप अब इस तरह के क्रिया आधारित मॉडलों को देखें जहां आप मूल रूप से विभिन्न कार्यों की योजना बना सकते हैं और एआई को विभिन्न कार्यों में क्रियान्वित किया जाएगा और इसमें हैरारकी होगा। मुझे लगता है कि आखिरकार मुझे इस बात पर आश्चर्य नहीं होगा कि आज से पाँच से दस साल बाद प्रोग्रामिंग बहुत अलग होगी। शायद आपको कम कोडिंग टूल की ज़रूरत न पड़े क्योंकि आपको इसे मॉडल करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप वास्तव में एक एजेंट या एजेंटों के सेट को सक्षम कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि यह सिस्टम एकीकरणकर्ताओं, सॉफ्टवेयर कंपनियों पर बहुत गहरा प्रभाव डालने वाला है। किसी को यह नहीं बता सकते, लेकिन बहुत बड़े उद्योग बस कानूनी फर्म्स की तरह, कॉल सेंटर्स की तरह होंगे। मुझे भी लगता है कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के क्षेत्र को किसी रूप में व्यवधानित किया जाएगा। इसलिए बैकबेस और हमारे ग्राहकों के लिए हम वास्तव में सहपायलटों के साथ मिलकर काम करते हैं और देखते हैं कि हम वास्तव में लोगों की ग्राहक यात्रा की कल्पना में कितनी दक्षता ला सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि हम एक दिन ऐसा महसूस करेंगे कि एल्गोरिदम वास्तव में इन यात्राओं की रचना करेंगे। तो ये शायद थोड़ा पागलपन है, लेकिन
नहीं, मैं नहीं हूँ। मेरा सवाल इस पर बहुत साधारण है, ठीक है? तो आप स्पष्ट रूप से, आप एक ओपन टूल हैं, ठीक है? जैसा कि मैंने कहा, आप एक ओपन प्लेटफॉर्म हैं जिसका मूल रूप से अर्थ है साझेदारी और आपकी डीएनए में साझेदारी करना, है ना? क्योंकि ऐसा होना ही चाहिए, अन्यथा आप खुले नहीं रहेंगे, है ना? ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक आपके पास हो और दूसरा आपके पास ना हो, है ना? इन सीस्मिक परिवर्तनों के मामले में भविष्य के जोखिम को कम करने का एक तरीका जो बहुत जल्दी आ सकते हैं, वह है, आप जानते हैं, दीर्घकालिक रणनीतिक साझेदारियां। आप लोग खुद को कहाँ देखते हैं? क्या आप खुद को इस एआई क्षेत्र में कुछ बड़े खिलाड़ियों के साथ साझेदारी करते हुए देखते हैं? और मेरा मतलब है वास्तव में बड़ी रणनीतिक। क्या आप खुद को डिजिटल एसेट स्थल के बड़े खिलाड़ियों के साथ साझेदारी करते हुए देखते हैं, क्योंकि वे पूरी तरह से नए सिरे से निर्माण कर रहे हैं? क्या आप पहले से ऐसी साझेदारियों में हैं? और मेरा मतलब है रणनीतिक साझेदारी। मेरा मतलब ये नहीं है कि आप और मैं मिलकर एक बिक्री कर लें और फिर छह महीने बाद हम एक दूसरे से बात करें।
नहीं, हम ऐसे हैं। बैकबेस पूरी तरह से क्लाउड अग्नोस्टिक है। तो गूगल, AWS और माइक्रोसॉफ्ट एज्योर, लेकिन हमारी माइक्रोसॉफ्ट के साथ एक बहुत बड़ी मौलिक रणनीतिक साझेदारी है और मुझे लगता है कि डेटा लेक, डेटा एकत्रीकरण पाइपलाइन और मशीन लर्निंग एल्गोरिदम सभी माइक्रोसॉफ्ट एज्योर डेटा फैब्रिक और माइक्रोसॉफ्ट मशीन लर्निंग एल्गोरिदम के शीर्ष पर बनाए गए हैं। आप जानते हैं, ये वास्तव में ओपन नहीं है, आप किसी भी बड़े भाषा मॉडल में बदलाव कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये क्लाउड प्रदाता और उसके बाद मेटा लामा के साथ वे इस क्षेत्र के मालिक होंगे, कोई और इस क्षेत्र के मालिक नहीं होंगे। इसलिए आपको बहुत विशिष्ट उपयोग मामलों के आसपास केंद्रित अधिक वर्टिकल शिक्षण मॉडल के साथ काम करना होगा। और मुझे लगता है कि वर्टिकल सास कंपनियां जैसे कि बैकबेस एक अद्वितीय स्थिति में हैं, क्योंकि आपके पास डेटा है, आपके पास सभी व्यावसायिक तर्क हैं, आपके पास सभी एपीआई हैं, तो आप अब बेसिकली उसे मैनुअल या प्रोग्रामेटिक या एआई के साथ भविष्य में संगठित कर सकते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट साझेदारी बड़ी है। इसके आगे आप बड़ी फिनटेक कंपनियों को देखते हैं जिन्हें आप जानते हैं, बड़े प्रोसेसरों के बारे में सोचते हैं। उनके पास किसी भी प्रकार के कार्ड पर भुगतान व्यवहार से संबंधित भारी मात्रा में डेटा होता है। इसलिए स्वाभाविक रूप से आप जानते हैं ऐसी स्वाभाविक साझेदारियां हैं जिनकी कल्पना आज नहीं की जा सकती, लेकिन मैं स्पष्ट रूप से एक प्रवृत्ति देख सकता हूं जहां ये चीज़ें एक साथ आती हैं।
मैं आपसे सहमत हूँ। ये पूरी क्रिप्टो डिजिटल एसेट स्थल डीफाई बैंकिंग में आ रहा है, क्या आप इसे बहुत जल्दी आते हुए देखते हैं? क्या आपको लगता है कि ये बहुत जल्दी आ रहा है? क्या आप अब भी ये सोचते हैं कि इसके लिए आप लोगों को पाँच से दस साल और लगेंगे?
मुझे लगता है कि हमने मैंने लोगों को पिछले दस साल से इन सम्मेलनों पर इसके बारे में बात करते हुए सुना है, लेकिन बैंक के अंदर मैंने कभी नहीं देखा या शायद ही कभी इसे कुछ नवाचार से आगे बढ़कर वैचारिक रूप से मुख्यधारा में आते देखा हो।
क्या आप अब इसे बदलते नहीं देख रहे हैं, खासकर हमारे विश्व के इस हिस्से में?
फाइनेंस, ट्रेड फाइनेंस में हम इसे बड़े पैमाने पर देखते हैं और मुझे लगता है कि यह भी एक बहुत ही प्राकृतिक उपयोग केस है।
और आप लोग इसके बारे में क्या करने की योजना बना रहे हैं?
हम इसके प्रति निष्पक्ष रहेंगे।
आप उन सभी के साथ एकीकृत हो जाएंगे जिन्हें इसकी आवश्यकता है।
एक तरह से बैकबेस के लिए कभी कभी हम, और शायद ये थोड़ा बहुत सरल है, आप जानते हैं आपके पास बहुत सारे हैं,
सरल अच्छा है।
हाँ, वैसे हम बस कहते हैं कि ये एक और बही खाता है, है ना? ये एक और सिस्टम होगा जो बही खाता बनेगा। तो हम पहले से ही कोर निष्पक्ष हैं, इसलिए ये एक पारंपरिक कोर हो सकता है। ये एक आधुनिक लीन कोर हो सकता है। ये एक वेब थ्री खाता प्रौद्योगिकी हो सकती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये रूटिंग आदि कर सकता है। लेकिन अंततः आपको बैंक के अन्य भागों के एकीकरण पहलुओं के प्रसंस्करण के लिए सीधे पहुंच अधिकार, पात्रता, अन्य प्रकार के आवेदन करने की आवश्यकता है। तो मुझे लगता है कि यही वर्तमान दृष्टिकोण है।
मेरा अंतिम प्रश्न मैं आपको सीधे स्पॉट पर रखूंगा, है ना? आज आप जिस नज़रिए से बैंकिंग को देख रहे हैं, उससे आप दुनिया के इस हिस्से में बैंकिंग के विकास को किस तरह देखते हैं?
हाँ, मैं चंद ट्रेंड्स का बड़ा समर्थक हूँ। मैं सचमुच सोचता हूँ आईटी परिदृश्य को सरल बनाना, मुझे लगता है कि न तो नवाचार की गति के मामले में और न ही लागत के मामले में टिकाऊ है। तो मुझे लगता है कि मूल रूप से मैं हर किसी को प्रोत्साहित करना चाहूँगा कि मूल रूप से मुश्किल गड्ढी का सामना करना और परिवर्तन करने का क्षण क्या है।
और क्या आपको लगता है कि अब समय आ गया है?
मुझे लगता है कि समय कल था,
लेकिन यह स्पष्ट रूप से कल था।
लेकिन फिर भी निष्पक्षता से कहें तो बैंक अभी भी बहुत लाभमान है, इसलिए शायद कल ऐसा होगा, कौन ऐसा कहेगा।
लेकिन आप एक सामान्य परिवर्तन देख रहे हैं। मैं एक सामान्य देख रहा हूं।
लेकिन उदाहरण के लिए सऊदी को देखिए, भुगतान वॉलेट्स को देखें तो ये चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती हैं और मुझे लगता है कि ये चीज़ें शुरू में आपको लगती हैं कि ये इतनी बुरी नहीं है, लेकिन अंततः वे तेज़ी से बढ़ने लगती हैं और ये तेज़ी से बढ़ती हैं और तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। इसलिए मुझे लगता है कि आपको इस बारे में भी सोचना होगा कि यदि मैं अभी शुरुआत करता हूं तो कम से कम अगले तीन चार वर्षों में मैं यह सुनिश्चित कर लूँगा कि मैं शीर्ष स्थान पर हूं और आश्चर्यचकित नहीं होऊंगा और यह सोचकर बंद नहीं जाऊंगा कि बहुत देर हो चुकी है। तो यह एक बात है। दूसरी बात जिस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देता हूँ, मुझे सच में लगता है कि सभी एप्लीकेशन पहली पीढ़ी के हैं, वे सभी के लिए फिट हैं। तो शून्य सेगमेंटेशन और साथ ही समुदाय या एक घराना या परिवार की पूरी धारणा, मैं वास्तव में सोचता हूं कि वे मोबाइल एप्लीकेशन की अगली सीमा होंगे जो मल्टी यूज़र, समुदाय, परिवार ओरिएंटेड होंगे और वहां भी होंगे।
मुझे लगता है कि बैंकिंग से परे की यह पूरी अवधारणा लोकप्रिय हो रही है। नहीं, और यह किसी प्रकार के multi user multi segment super app प्रकार की अवधारणा में विकसित हो जाएगी। और यदि आप फिर आज की वास्तविकता को देखते हैं तो हमारे पास मूल रूप से कठिन कोडेड मोबाइल ऐप्स हैं, एकल यूज़र, एकल सेगमेंट, सभी के लिए फिट, बस इतना ही। तो इस परिपक्वता स्तर में एक दूसरा स्तर है। मैं जो करने जा रहा हूं वह यह है कि मैं आपको दो साल बाद फिर से आमंत्रित करूंगा।
देखते हैं, हाँ,
यह रिकॉर्ड किया जा रहा है, है ना? हम इसे फिर से चलाएंगे और देखेंगे कि इसमें से कितनी बातें वास्तव में सच साबित हुई।
देखा जाएगा।
ठीक है, अब मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं। अपने व्यस्त कार्यक्रम में से समय निकालने के लिए धन्यवाद। मुझे लगता है कि अब हम दोनों को दुबई फिनटेक शिखर सम्मेलन में वापस आना होगा। हाँ, मुझे लगता है कि मैं लगभग 45 मिनट में मंच पर आऊँगा और मुझे लगता है कि आप आज बाद में आएंगे।
हमें जल्दी करना होगा।
ठीक है, ठीक है, आने के लिए धन्यवाद। और हम निश्चित रूप से संपर्क में रहेंगे। आप जानते हैं, मुझे लगता है कि कुछ सामान्य ग्राहक हैं जिनके साथ हम काम कर रहे हैं। शो समाप्त होने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि वे कौन हैं। तो आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, मुझे आपके प्रश्न बहुत अच्छे लगे। धन्यवाद।
मैं इसकी सराहना करता हूं। देवियों और सज्जनों, वह थे जूक प्लेटर। वह बैकबेस के सीईओ और संस्थापक हैं।
उम्मीद है कि यह आप लोगों के लिए बहुत तकनीकी बातचीत नहीं थी, लेकिन मैं इस बारे में गहराई से जानना चाहता था। आप जानते हैं, मेरा मानना है कि बैंकिंग का भविष्य किस तरह से है, जो मूल रूप से वह तकनीक है जिस पर वे बने हैं, जो बहुत सारे बदलावों से गुजर रही है। तो मुझे लगता है कि भविष्य में इस प्रकार के और अधिक सत्रों की अपेक्षा करेंगे, क्योंकि हम अन्य खिलाड़ियों को इस बारे में बात करने के लिए लाएंगे कि वे दुनिया को कैसे बदलते हुए देखते हैं। लेकिन इसके साथ ही अलविदा, और मैं आप लोगों से अगले सप्ताह मिलूंगा।